तो स्वागत है आपका और एक नए जॉब अपडेट में। आज एक ही दिन में दो दो जॉब अपडेट्स हमें मिले। सबसे पहला आरसीएफएल का जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है और second one is SSC junior engineer. Okay, यहाँ पे सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल तीनों ब्रांचेस एलिजिबल है। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, इन डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे क्या क्या चीज़ें हैं। पेपर पैटर्न भी चेंज हुआ है थोड़ा पिछले साल से, तो हम लोग वो भी डिस्कस करेंगे। निगेटिव मार्किंग है नहीं है, सारी चीज़ें डिस्कस होगी। सबसे पहले देखते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो आज से ही स्टार्ट हो गया, यानी कि 26 जुलाई से और 16 अगस्त तक आप जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हो। अगर फॉर्म में कुछ करेक्शन वगैरह है तो उसके लिए भी इन्होंने दो एडिशनल डेज दिए हैं, लेकिन मिस्टेक मत कर देना क्योंकि उसके लिए एडिशनल आपको फीस है वो पे करनी होगी। एग्जाम टेंटेटिवली जो सी बी टी वन रहेगा उन्होंने डेट दिया है अक्टूबर मंथ में आपका एग्जाम हो सकता है, शायद आगे पीछे हो सकते हैं डेट्स, आपको सारी चीज़ें है वो समझ में आ जाएगी। लेवल सिक्स रहेगा आपका, thirty five thousand four hundred आपका बेसिक रहेगा। Group B non gazetted post है, junior engineer civil, mechanical and electrical. कौन से कौन से ऑर्गेनाइजेशन में है सबसे पहले एक एक करके देखे जाएंगे। बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के बी आर ओ में जूनियर इंजीनियर सी सी यानी कि सिविल के लिए है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन या तो डिग्री होनी चाहिए या फिर तीन साल का डिप्लोमा अगर आपके पास है तो उसके साथ साथ आपके पास दो इयर्स का एक्सपीरियंस है वो होना चाहिए। डिग्री है तो कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर डिप्लोमा है तो आपको दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए प्लानिंग, एग्जीक्यूशन या फिर मेंटेनेंस में of the civil engineering works. Age limit यहाँ पे राइट साइड में आपको दिखाई देगा। उसके साथ साथ junior engineer electrical and mechanical ये कंबाइंड पोस्ट है, तो जिसमें डिग्री या तो इलेक्ट्रिकल की भी चलेगी या फिर मैकेनिकल की भी चलेगी। अगर ये नहीं है तो आपके पास डिप्लोमा कंप्लीटेड है तो इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल भी अगर आपके पास है तो चलेगा, लेकिन उसके साथ साथ दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट है सी पी डब्ल्यू डी यानी कि पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट में junior engineer civil and electrical. Okay, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिकल है, पिछले वाला जो हमने देखा था वो इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल था। डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल या फिर mechanical engineering from recognise university. Okay, तो यहाँ पे मैकेनिकल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट मैक्सिमम थर्टी टू है। डिप्लोमा इन सिविल। ओके, तो यहाँ पे इन्होंने स्पेसिफिकली डिप्लोमा कहा है, डिग्री वाले स्टूडेंट है वो यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते सी पी डब्ल्यू डी में। अगर होता तो यहाँ पे मेंशन कर देते, जैसे इन्होंने आगे कहा है सेंट्रल वाटर कमीशन में बैचलर्स डिग्री या फिर डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, तो ऐसा ऊपर कह सकते थे पीडब्ल्यूडी में, लेकिन यहाँ पे इन्होंने नहीं कहा है, तो सिर्फ डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स ही वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है मैकेनिकल के लिए भी आप यहाँ पे देख सकते हो up to maximum thirty age limit है। नेक्स्ट डिपार्टमेंट है यहाँ पे department of water resources, river development and Ganga rejuvenation यानी कि ब्रह्मपुत्रा बोर्ड, ब्रह्मपुत्रा बोर्ड, जहाँ पे जेई सिविल के लिए three years diploma civil in होना चाहिए, मैक्सिमम एज है आपका थर्टी ईयर्स। आगे है एफ बी पी में जूनियर इंजीनियर सिविल और मैकेनिकल के लिए डिप्लोमा स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज यानी कि M E S junior engineer civil और junior engineer electrical and mechanical. यहाँ पे अगेन डिग्री इन्होंने एलिजिबल करके रखिए, उसके साथ साथ Diploma और दो इयर्स का एक्सपीरियंस है वो आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट है ministry of ministry of ports shipping and waterways Andaman Lakshadweep and harbour works junior engineer civil और मैकेनिकल Diploma वाले एलिजिबल है। नेक्स्ट है NTRO civil electrical and mechanical तीनों के तीनों के तीनों ब्रांचेस यहाँ पे एलिजिबल है। अभी एब्रीवेशन यहाँ पे इन्होंने दिया है। अगर सिर्फ सी है तो सिविल है, एम है तो मैकेनिकल, ई है तो electrical and E and M रहेगा तो electrical and mechanical combine. Experience है, इन्होंने कहा है वो आपका क्वालिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बाद का होना चाहिए। With in the educational qualification अगर आपका कोई भी एक्सपीरियंस रहेगा तो काउंट नहीं होगा। जैसे कि इंटर्नशिप रहेगा, किसी जगह पे आपने ट्रेनिंग किया रहेगा, रिसर्च एक्सपीरियंस है, ऐसे टाइप के एक्सपीरियंस को वो कंसिडर नहीं किया जाएगा। प्रॉपर वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो भी अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होने के बाद। वैकेंसीज देखते हैं, नंबर ऑफ वैकेंसीज बहुत ज़्यादा है। बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन में सिविल के लिए टोटल 431 है, कैटेगराइज कैटेगरी कैटेगरी के हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हो। लेकिन यहाँ पे बीआरओ में सिर्फ और सिर्फ मेल कैंडिडेट्स ही अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई नहीं कर सकते। अगेन इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए भी बीआरओ में टोटल 55 वैकेंसीज है। पीडब्ल्यूडी में यहाँ पे सिविल के लिए टोटल 421 वैकेंसीज है, इलेक्ट्रिकल के लिए 124 है। नंबर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही बढ़िया नंबर के वैकेंसीज आ गई है, तो आपके पास बहुत अच्छा एक चांसेस है, आप यहाँ पे इजीली जॉब है वो पा सकते हो। नेक्स्ट है सेंट्रल वाटर कमीशन, सिविल के लिए 188 है और मैकेनिकल के लिए 23 है। ब्रह्मपुत्रा बोर्ड के लिए यहाँ पे इन्होंने कोई भी नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं की है। नेक्स्ट है एफबीपी में टोटल 15 सिविल के लिए, मैकेनिकल के लिए 6, एमईएस में सिविल के लिए 29 और इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल कंबाइन के लिए यहाँ पे टोटल 18 वैकेंसीज है। आगे है अंडमान लक्षद्वीप हार्बर वर्क्स के लिए सिविल में 7 है, मैकेनिकल में एक ही पोस्ट है। एनटीआरओ में सिविल में 4 वैकेंसीज है, इलेक्ट्रिकल के लिए एक है और मैकेनिकल के लिए भी एक है। यानी कि टोटल हम लोग वैकेंसी देखेंगे, नंबर ऑफ वैकेंसी तो 1324, यानी कि बहुत बढ़िया नंबर है। जो कुछ भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वही हम लोग डिस्कस करेंगे। बाकी आपको जो पीडीएफ है इन डिटेल का आप, आपको ऐप में मिल जाएगा। टोटल 76 पेज का पीडीएफ है, तो आपके अकॉर्डिंग जो कुछ भी अगर आपको पढ़ना है वो इजीली पढ़ सकते हो। एक सर्विसमैन के लिए यहाँ पे कोई भी रिजर्वेशन नहीं रखा गया है। और पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट्स है वो कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने पॉइंट पे मेंशन किया है। फिफ्थ पॉइंट पे पैराग्राफ 5.1 में कौन से कौन से डिसेबिलिटीज़ के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, यहाँ पे वैकेंसीज है, यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है। आगे नीचे आपको एब्रीवेशंस वगैरह भी दिखाई देगा। एज लिमिट का जो डेट सिलेक्ट होगा वो फर्स्ट अगस्त 2023, और यहाँ पे इन्होंने क्लियर कट मेंशन किया है जहाँ पे 30 इयर्स मैक्सिमम एज है वहाँ पे सेकेंड अगस्त 1993 के बाद, यानी कि इसके पहले नहीं होना चाहिए कि सेकेंड अगस्त 1993 एंड फर्स्ट अगस्त 2005 इन दोनों डेट्स के बीच में ही आपका बर्थ होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल हो सकते हो। And same for the 32, यहाँ पे एज डेट क्या है वो 1991 है। Okay, S C S T P W D रहेगा, ओ बी सी रहेगा, एक्स सर्विसमैन रहेगा, इसके अकॉर्डिंग आपको जो कुछ भी रिजर्वेशन मिलता है यूजुअली वो सारी चीज़ें यहाँ पे मिलती जाएंगी। ओके, डायरेक्टली जंप करते हैं जो कुछ भी इंपॉर्टेंट रहेगा तो हाँ, आपको कहाँ पे अप्लाई करना है तो S S C dot N I C dot in पे इसका जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लास्ट डेट है 16 अगस्त जो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस की है। फीस है यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ सिर्फ, जो बहुत अच्छी बात है, ज़्यादा फीस नहीं है तो कोई भी इजीली अप्लाई कर सकता है। Women candidates, S C, S T, P W D और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी फीस है वो आपको पे नहीं करनी है। नेक्स्ट है जो मैंने कहा था कि एप्लीकेशन में कुछ करेक्शन है तो आप यहाँ पे सेवनटीन अगस्त और एटीन अगस्त इन दोनों डेट्स में आप कर सकते हो। लेकिन फर्स्ट टाइम अगर आपने कुछ करेक्शन किया तो टू हंड्रेड रुपीज़ आपको फीमेंट, एक एडिशनल पेमेंट फीस पे करनी होगी। और अगर आपने सेकेंड टाइम कुछ वहाँ पे करेक्शन किया तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ फ़ी है वो पे करनी होगी। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, बहुत सारे सेंटर्स है, यहाँ पे लिस्ट आपको दिखाई देगा। से रीजन वाइज है, सेंट्रल, ईस्टर्न, कर्नाटक या फिर Kerala region, Madhya Pradesh region, north eastern region, north region, north western region, southern region and western region. Okay, तो आप वीडियो पॉज करके आप देख सकते हो या फिर कंप्लीट पीडीएफ पे आप जाके देख सकते हो। बहुत सारे सिटीज़ है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अभी देखते हैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन यानी कि पेपर पैटर्न कैसा रहेगा जो चेंज हुआ है। तो फर्स्ट पेपर जैसे एमसीक्यू था वैसे ही है, दो घंटे का आपका पेपर रहेगा जिसमें जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के टोटल 50 क्वेश्चंस और 50 मार्क्स रहेंगे। एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क रहेगा। जनरल अवेयरनेस के भी सेम 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स। और आगे है थर्ड पार्ट जिसमें या तो सिविल का रहेगा या फिर इलेक्ट्रिकल का या फिर मैकेनिकल का। जनरल इंजीनियरिंग रहेगा, ज़्यादा इन डिटेल में आपको नहीं पूछा जाएगा। एक एक मार्क्स के लिए रहेगा, हंड्रेड क्वेश्चन है और यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स है। ठीक है, ये हो गया पेपर वन, पेपर सीबीटी ही रहेगा। और पेपर टू भी यहाँ पे अगेन एमसीक्यू टाइप है, जो पहले कन्वेंशनल बेस था आपको रिटर्न लिखना पड़ता था, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एमसीक्यू बेस पे ही है, जो यहाँ पे पैटर्न चेंज हुआ है। यहाँ पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस मिलेंगे और नाइन थ्री हंड्रेड मार्क्स मिलेंगे। हर एक क्वेश्चन है वो तीन मार्क्स कैरी करेगा। अगेन ये दो घंटे का पेपर है। यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया, जैसे स्टूडेंट को डाउट होगा paper part A, part B और पार्ट सी देख के कि आपको तीनों देने हैं क्या, नहीं आपको तीनों नहीं देने हैं। यहाँ पे इन्होंने कहा है the candidates appearing for the post of junior engineer civil are required to attempt part A civil and structure of paper one and paper two. Similarly अगर आपने इलेक्ट्रिकल से अप्लाई किया है तो आपको सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिकल वाला पेपर ही सॉल्व करना है। Paper one and paper two will consist of objective type multiple choice questions only. The questions will be in both Hindi as well as in English, दोनों लैंग्वेज में आपको मिल जाएगा। नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड रहेगा, ऐसा इन्होंने क्लियर कट मेंशन किया है।
पेपर टू में आपको slide rule, calculator, logarithmic table, steep table ये सारे अलाउड है, लेकिन पेपर वन में ये कुछ भी अलाउड नहीं है। ओके, टेंटेटिव आंसर की यानी कि रिस्पॉन्स शीट वगैरह आपको दिया जाएगा। अगर आपको कुछ भी ऑब्जेक्शन लेना है तो हंड्रेड रुपीज़ पर क्वेश्चन के हिसाब से आप ऑब्जेक्शन ले सकते हो, जो नॉन रिफंडेबल है। अगर मल्टीपल, यूजुअली मल्टीपल शिफ्ट में पेपर होता है तो उसके वजह से नॉर्मलाइजेशन भी होगा, मार्क्स वगैरह आपको बाद में पता चल जाएंगे। ओके, इंडिकेटिव सिलेबस यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है पे, पेपर वन के लिए जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग वाला, general awareness वाला एंड जनरल इंजीनियरिंग का तीनों पार्ट का यहाँ पे मेंशन किया है। आप यहाँ से वीडियो पॉज करके देख सकते हो या फिर कंप्लीट पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। पेपर टू का यहाँ पे इन डिटेल में यहाँ पे इन्होंने सिलेबस दिया है हर एक ब्रांच के लिए, सिविल के लिए भी, इलेक्ट्रिकल के लिए भी और मैकेनिकल के लिए भी। ठीक है, तो डायरेक्टली बढ़ते हैं हम लोग जो कुछ भी इंपॉर्टेंट रहेगा उसकी तरफ। मोड ऑफ सिलेक्शन जैसे कहा था कि नॉर्मलाइजेशन होगा यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पे और शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। कितना टाइम शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा यहाँ पे इन्होंने मेंशन नहीं किया, या फिर कितने परसेंटेज रहेंगे तो शॉर्ट लिस्ट हो गए ये भी यहाँ पे इन्होंने मेंशन नहीं किया है। लेकिन ये मिनिमम मार्क्स है, क्वालिफाइंग मार्क्स, इसके ऊपर ही अगर आपको है तभी आप क्वालिफाई हो सकते हो शॉर्ट लिस्ट होने के लिए। ओके, अगर थर्टी परसेंट है तो शॉर्ट लिस्ट हो गया ऐसा ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे अनरिजर्व के लिए थर्टी परसेंट कम से कम लाने ही है, तब आप शॉर्ट लिस्ट होने के लिए एलिजिबल हो। गारंटीड शॉर्ट लिस्ट हो गया ऐसा यहाँ पे इन्होंने नहीं कहा है, वो उनके ऊपर डिपेंड करेगा कि कितने टाइम्स वो यहाँ पे बुलाने वाले हैं। यहाँ पे आप पीडीएफ में थोड़ा और नीचे जाओगे तो इन्होंने फॉर्म फिलअप प्रोसेस भी यहाँ पे दिया है। ओके, डायरेक्टली जंप करोगे अगर आप 43 नंबर पेज पे तो स्क्रीनशॉट वगैरह इन्होंने दिया है, क्या क्या कैसे फिल करना है, एक फॉर्म का आपको आइडिया आ जाएगा। तो फॉर्म फिलअप का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, डेट्स वगैरह हमने ऑलरेडी डिस्कस की है ऊपर, चाहे तो मैं एक बार वापस लेके जाता हूँ। 26 जुलाई से यानी कि आज से ही स्टार्ट हो गया है और अप टू 16 अगस्त तक आप फॉर्म है वो फिल कर सकते हो। ठीक है, तो अगर आपको कुछ भी डाउट है कमेंट्स में पूछ सकते हो और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में किसी नए जॉब अपडेट के साथ।